तो आज के इस वीडियो में जितना भी हमारा चतुर्भुज से फार्मूला है सारे फार्मूला को याद करा देंगे। बस इस वीडियो को दो से तीन मिनट आप लोग अपना समय दे दो, ठीक है ना। और प्लेलिस्ट जाकर इसका चेक करो, उस प्लेलिस्ट में सारे फार्मूला हम बता चुके हैं, आप आराम से सारे फार्मूला याद कर सकते हो क्षेत्रमिति का, ठीक है। तो आज के इस क्लास में आप लोग को चतुर्भुज का जितना फार्मूला है सारे फार्मूला समझाएंगे, ठीक है ना। तो पहला फार्मूला है कि समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, ठीक है। पहला समांतर, आ, समानांतर, समांतर नहीं, समानांतर, समानांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, का क्षेत्रफल, इसका फॉर्मूला होता है आधार गुना ऊंचाई, आधार गुना ऊंचाई, ठीक है। दूसरा, समांतर चतुर्भुज की परिमाप या परिमिति, ठीक है। समानांतर समानांतर चतुर्भुज का परिमाप या परिमिति, इसका फॉर्मूला होता है आ, दो गुना आसन भुजाओं का योग, जो उस पे आसन भुजा रहता है ना उसका योग, आसन भुजा का योग, ठीक है। तीसरा, विषम, विषम कोण समचतुर्भुज का, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, इसका फॉर्मूला होता है वन बाई दो यानी एक बटा दो गुना विकर्णों का गुणनफल, विकर्णों का गुणनफल, ठीक है। चौथा है चार नंबर में विषम कोण सम चतुर्भुज का परिमिति, जब विषम कोण हो तो विषम कोण सम सम चतुर्भुज का परिमाप, इसका फॉर्मूला होता है चार गुने भुजा, ठीक है। पांचवा है कि समलम चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समलम चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो गुना ऊंचाई, एक बटा दो एच मतलब ऊंचाई इंटू ए प्लस बी, और यहाँ पर ए प्लस बी क्या है, समांतर भुजाओं का योग। आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो कि एक बटा दो इंटू समांतर समांतर भुजाओं का योग अगुना ऊंचाई, दोनों बात एक ही है, ठीक है। तो चतुर्भुज से जितना हमारा फॉर्मूला है बस इतना ही फॉर्मूला बनता है, और सारे फॉर्मूला का याद कर लेते हो तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं हो सकता, ठीक है। तो चलो इस वीडियो को समाप्त करते हैं, और यदि आपको सारे फार्मूला चाहिए तो प्ले लिस्ट जाकर एक बार जरूर चेक करें, ठीक है, ऑल फार्मूला का, ठीक है। Thank you so much.